गुड मॉर्निंग, जय हिंद दोस्तों। दोस्तों, मैं इस चैनल के माध्यम से आपको इंग्लिश की कुछ बेसिक्स जो knowledge होते हैं उनके बारे में आपको बताने वाला हूँ। तो जो बेसिक्स है तो बेसिक है तो आपको हम रोज़ वीडियो अपलोड करूँगा, थोड़ा-थोड़ा टॉपिक्स आपको हम बताता रहूँगा और सब बेसिक ही रहेंगे। क्योंकि देखिए, सीढ़ियाँ चढ़ना है तो पहले पहली सीढ़ी चढ़ना पड़ेगा। तो जो पहली सीढ़ी होता है ना, पहली जो सीढ़ी होता है वो मतलब बहुत कठिन होता है। अगर आप उस पर चढ़ जाते हैं तो फिर अगला सीढ़ी बहुत ही आसान होता है। क्योंकि अगर जैसे कि अगर हिंदी में है, अगर हिंदी में आप क ख ग नहीं जाने होते तो आज जो हम लोग बातें कर रहे हैं आपस में, हम लोग बातें नहीं कर पाते। समझ रहे बात का अपना? तो इसीलिए बेसिक मजबूत होना ज़रूरी है, क्योंकि बहुत लोग बेसिक में ही मार खा जाते हैं। उनको आता सब कुछ है, संपूर्ण आता है, प्रोफेसर है, लेकिन बेसिक पे मार खा जाएंगे। तो इसीलिए हम जब इंग्लिश स्टार्ट करेंगे तो ए टू जेड मतलब जीरो लेवल से लेकर के पूरा इन्फिनिटी तक स्टार्ट करेंगे। तो पहले चलिए हम जीरो लेवल से स्टार्ट करते हैं। तो पहले हम आपको एक, एक एग्जांपल देता हूँ। जैसे कि हम लोग बचपन में क ख ग घ अंग ये सब मतलब हमने सीखा है, तो अ आ इ ई भी सीखा है। तो जो हिंदी में होते हैं, हिंदी में अ आ इ ई स्वर होते हैं और जो क ख ग होते हैं ये व्यंजन होते हैं। उसी प्रकार, उसी प्रकार इंग्लिश में भी स्वर और व्यंजन, स्वर को क्या बोलते हैं? वॉवेल बोलते हैं, वॉवेल्स बोलते हैं। और व्यंजन को क्या बोलते हैं? कॉन्सोनेंट्स बोलते हैं। तो जैसे कि जो हिंदी में होते हैं, हिंदी में जो होते हैं, अगर हम क ख ग नहीं सीखे होंगे, नहीं, नहीं पढ़े होंगे तो हम सेंटेंस नहीं बना सकते हैं। जैसे वह कहीं जा रहा है या राम कहीं जा रहा है, तो राम, राम मतलब हम र, फिर आ का मात्रा रा, फिर म, तो उसको हम राम बोलते हैं। तो पहले हम अ आ इ, अ आ इ ई पढ़े हैं, फिर क ख ग पढ़े हैं। तो हम लोग जब मात्रा जो होता है, वर्ड होता है ना, उनसे शब्द होता है ना, जब हम लोग शब्द को मिलाते हैं तब एक वाक्य का फॉर्मेशन, मतलब एक वाक्य हमको मिलता है, एक वाक्य का फॉर्मेशन होता है। उसी प्रकार जो इंग्लिश में होता है ना, तो इंग्लिश में सेंटेंस बनाने के लिए जैसे कि राम गो टू मार्केट, जैसे मतलब जो राम है वो म-, बाज़ार जाता है, ठीक है, या Ram is going to market, Ram बाज़ार जा रहा है। तो ये जो, ये जो सेंटेंस होता है ना, इसमें बनाने के लिए हमको इंग्लिश का जो बेसिक है वो मजबूत होना ज़रूरी है। तो जैसे कि इंग्लिश में जो ए बी सी डी होता है, ये हमारा ट्वेंटी सिक्स लेटर होता है। कितना होता है? ट्वेंटी सिक्स लेटर होता है, ट्वेंटी सिक्स होता है, जिसमें से आपका फाइव जो होते हैं, ट्वेंटी सिक्स में से फाइव जो होते हैं क्या होते हैं? वावेल्स होते हैं। और बाकी क्या होते हैं? मतलब twenty twenty six minus five, twenty one कितने क्या होते हैं? कॉन्सोनेंट होते हैं। वावल्स मीन्स क्या होते हैं? स्वर होते हैं। और इसके मतलब क्या होते हैं? इसके मतलब होते हैं व्यंजन। क्या होते हैं? व्यंजन। ठीक, तो इन्हीं सबों का जो ए बी सी डी है वह ए टू जेड है, इन्हीं सबों का यूज कर करके हम लोग सेंटेंस का फॉर्मेशन करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। और एक बात और बता देता हूँ, बेसिक है, मतलब कोई भी पूछ लेता है। जैसे कि हिंदी का जैसे होता है ना, जैसे हम लोग जैसे कि कैपिटल्स होता है ना, कैपिटल्स राजधानी, जैसे कि हमारा इंडिया का कैपिटल्स कहाँ है? कैपिटल्स न्यू दिल्ली है, न्यू दिल्ली है। और जैसे महाराष्ट्र का कहाँ है कैपिटल? मुंबई है। छत्तीसगढ़ का कहाँ है? रायपुर है। तो उसी प्रकार जैसे कैपिटल होता है, उसी प्रकार हमारे जो इसमें होता है एक प्रकार का लिपि होता है, भाषा मतलब किस मतलब जैसे एक एग्जांपल और देता हूँ, जैसे कि एक शैम्पू हो गया। शैम्पू, मैं शैम्पू का परफेक्ट नाम नहीं लूँगा क्योंकि ये नॉन वायलेंस है, तो हम उसका परफेक्ट नाम नहीं लूँगा। उसका मैं ये एक एग्जांपल दे सकता हूँ, जैसे कि बहुत सारा चीज़ मिलकर जो शैम्पू बनता है ना, बहुत सारा चीज़ मिलकर उसमें हम लोग मिलाकर शैम्पू बनाते हैं। फिर उसका नाम जैसे कि जो भी नाम, एक नाम फिक्स नाम होता है, तो उसी प्रकार जो ये अब मतलब इससे पता हो जाता है कि ये किस कंपनी से लिया गया है, भले ही सामान कहीं और से बना हो लेकिन किस कंपनी का है ये, मतलब उस शैम्पू का जो ऊपर होता है उस पर जो लिखा होता है कंपनी का नाम, हम उससे पढ़ के हम उसका अनुमान लगा सकते हैं किस कंपनी का है। तो उसी प्रकार जैसे कि हिंदी में है, हिंदी भाषा कहाँ से लिया गया है, कैसे लिया गया है, ये जो होता है, जो लिपि होता है ना, एक प्रकार का लिपि, तो हिंदी का लिपि क्या होता है? देवनागरी होता है। ये दिमाग में रखें, हिंदी का लिपि क्या होता है? देवनागरी। और इंग्लिश का लिपि क्या होता है? इंग्लिश का लिपि होता है रोमन। क्या होता है? रोमन। और जो उर्दू का होता है, उर्दू का लिपि फारसी होता है। चलिए, तो इतना आप बिल्कुल अपने दिमाग में रखिए क्योंकि कोई भी कभी भी पूछ सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये देखिए पंक्चुएशन मार्क क्या होते हैं। पंक्चुएशन मार्क जैसे होते हैं ना, जैसे कि हिंदी में क्या होते हैं, हिंदी में जैसे जैसे हम कोई सेंटेंस लिख लिए, वह वह आम खाता है, जैसे हम लोग लिख लिए वह आम खाता है, खाता है के बाद, है के बाद हम लोग खड़ी पाई करते हैं ना, ये हमारा हुआ पूर्ण विराम, जैसे कि होता है, इसको हम लोग इंग्लिश में फुल स्टॉप कहते हैं, लेकिन हिंदी में इसको हम पूर्ण विराम कहते हैं। और जो इंग्लिश का होता है, ही He is a good boy होता है ना, गुड बॉय। जब हम बॉय को लिखेंगे तो लास्ट में यहाँ पर फुल स्टॉप करते हैं। क्या बोलते हैं? फुल स्टॉप। तो ये जब हम लोग हिंदी में है तो हिंदी में हम लोग इसका यूज करते हैं, खड़ी पाई का यूज करते हैं सेंटेंस क्लास में। और जो ये इंग्लिश में होता है, इंग्लिश में हम लोग फुल स्टॉप का यूज करते हैं। दोनों का मतलब होता है पूर्ण विराम, मतलब कि पूर्ण विराम का मतलब होता है कि अब सेंटेंस ख़त्म हो गया, अब अगला सेंटेंस होगा। तो चलिए जैसे इसमें हम आपको कुछ बता देता हूँ, जैसे कि जो हिंदी के में, हिंदी में इसको क्या बोलते हैं, पूर्ण जो मतलब हमारा पंचुएशन है, पंचुएशन मतलब क्या होता है, सिंबल होता है, एक प्रकार का मार्क्स होता है। जैसे कि यहाँ पर कोई सेंटेंस अगर लिख दिए, लिखने के बाद हम लोग यहाँ अगर यहाँ पे ये मार्क्स लगा दिए तो इस मार्क्स से हमको यह मतलब फील होता है, यह हमको प्रतीत होता है कि यह जो सेंटेंस है ये प्रश्नवाचक है, क्वेश्चन मार्क है। तो मतलब जो इस इस सेंटेंस में क्वेश्चन पूछा गया है, इसलिए यहाँ पर जो लास्ट में है यहाँ पर ये ये वाला लगाया गया है, चिन्ह लगा, साइन लगाया गया है। तो चलिए ये, ये इसके बारे में जान लेते हैं और ये हिंदी में किस प्रकार होते हैं और इंग्लिश में इसको क्या बोलते हैं। चलिए जैसे कि सेंटेंस खत्म होता है, खड़ी पाई करते हैं, हिंदी में पूर्ण विराम बोलते हैं, इंग्लिश में फुल स्टॉप बोलते हैं। इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है, इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा। जैसे यहाँ पे ये हाइफन होता है, जो हाइफन है ये हाइफन और इंग्लिश में डैश बोलते हैं। जैसे कि माता और पिता, माता और पिता तो बीच में डैश लगता है माता पिता में, तो यहाँ हुआ हिंदी में इसको बोलेंगे, क्या बोलेंगे हिंदी में इसको बोलेंगे, एक मिनट कहाँ गया, हिंदी में इसको बोलेंगे निर्दे योजक चिन्ह, क्या बोलेंगे, योजक चिन्ह या निर्देशक चिन्ह, निर्देशक चिन्ह बोलेंगे। लेकिन जो इंग्लिश में होता है, इंग्लिश में हम इसको बोलेंगे डैश, जैसे कि मदर, मदर्स फादर्स, तो बीच में जो है इसको हम डैश बोलेंगे। चलिए आप इसको देख लीजिएगा और हम आगे बढ़ते हैं। जो ये नीचे है ना थ्योरी, इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा। हम आगे बढ़ते हैं। जैसे कि सम पंचुएशंस मार्क हैं, जैसे यहाँ पर सम पंचुएशन मार्क में क्या लिखा है, अंग्रेजी वर्णों की चूँकि कई कई ध्वनियाँ होती हैं इसलिए उनका उच्चारण किसी योजना अनुसार नहीं होता है। एक ही ध्वनि भिन्न भिन्न वर्णों में उत्पन्न होती है। अंग्रेजी का सही उच्चारण सुनने से ही सुधर सकता है, फिर भी हम उनको समझाने का प्रयत्न करेंगे। इस स्वर और व्यंजन वर्णों की ध्वनियों को समझ लेने पर आपको वर्णों और शब्दों उच्चारण करने में सहायता मिलेगी। जैसे कि ए को हम लोग, जैसे हम लोग ए बोलते हैं ना, लेकिन सेंटेंस बनाने, बनाते समय हम लोग अ पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं, जैसे कि हम ये सेंटेंस है ना, Ram is a अ बोलते हैं, अ गुड बॉय। तो इसको हम लोग इसे नॉर्मल में ए पढ़ेंगे, लेकिन जब सेंटेंस बनाएंगे इसको हम अ पढ़ेंगे। तो इसमें यही लिखा है कि हम लोग जैसे कि कोई भी चीज़ हम लोग को सुनने से और एक बार मतलब पढ़ने से मतलब knowledge होता है कि हाँ भाई इस चीज़ को ये पढ़ाया जाता है। कोई तो सीख कर तो आता नहीं है ऊपर से कि हाँ सब कुछ ये आता है। तो यहाँ पर समझने से, सुनने से और याद करने से कुछ चीज़ें पता होती है। जैसे कि पहले हम लोग इसको बोलते थे, इसको हम लोग जो है इसको हम सेंटेंस में बनाते समय कभी-कभी हम लोग द भी पढ़ते हैं और कभी-कभी हम लोग दी भी पढ़ते हैं। जैसे कि कभी लोग बोलते हैं द, कभी-कभी बोलते हैं दी। तो ये हम आपको अगले मतलब जब हम पढ़ा लेंगे सभी लेक्चर, जब बेसिक बेसिक बता लेंगे तो हम ये सब बताएंगे बाद में। अभी सिर्फ बेसिक बताना है तो आप लोग सिर्फ बेसिक सीखिए। तो चलिए अब वावल क्या होते हैं, तो अभी मैं बताया ना vowel A E I O U, five vowels होते हैं। और बाकी जो है B C D F G H J K L M N Q R S T V W X Y Z जो होते हैं ट्वेंटी वन होते हैं। इनके अलावा बाकी सब कॉन्सोनेंट मतलब क्या होते हैं, व्यंजन होते हैं। चलिए अब देखिए यहाँ पे यही लिखा है कॉन्सोनेंट, इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा और इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं। चलिए चलिए दोस्तों बस अब इस वीडियो में इतना ही। अभी मैंने आपको इतना बताया ना कुछ knowledge, मतलब बेसिक बता दिया है कि इसमें किस कितने प्रकार के वर्ड्स होते हैं और इन जो ए बी सी डी होता है, ए बी सी डी, इसका हम लोग उपयोग ये हमारे लिए किस प्रकार ये हेल्पफुल है, मतलब उपयोगी, इनका हमारा, इनका उपयोग हम कहाँ पर करेंगे। तो इनका उपयोग मैं बताया ना, जिस प्रकार क ख ग, क ख ग का हम लोग यूज करते हैं सेंटेंस बनाने में, उसी प्रकार ए बी सी डी का यूज करते हैं हम लोग इंग्लिश का सेंटेंस बनाने में। तो सेंटेंस को हम लोग हिंदी में वाक्य बोलते हैं और इंग्लिश में सेंटेंस बोलते हैं। चलिए तो हम अगले लेक्चर में आपको क्या बताएंगे ये भी बता देता हूँ आपको। अगले लेक्चर में आपको हम जो साइलेंस वर्ड होता है ना, जैसे कि एक मैं बात बोल रहा हूँ, जैसे कि साइलेंट, एक मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, जैसे कि हम लोग इसमें तो क्या होता है, एक मिनट, डब्ल्यू ए एल के, इसका मतलब क्या होता है, क्या होता है, वेरी गुड, क्या होता है, टहलना, क्या होता है, टहलना, टहलना, सही जवाब दिए, टहलना। तो हम लोग इसको पढ़ते क्या हैं, इसको हम लोग पढ़ते क्या हैं, इसमें हम लोग पढ़ते हैं, इसमें जो यल होता है ना बाबू, इसमें जो जैसे एल हो गया ना, तो इसमें जो वर्ड्स, ये वर्ड्स से एल है, एल इसमें साइलेंस होता है, इसको हम लोग पढ़ते हैं वाक पढ़ते हैं, इसको हम लोग वाल का नहीं पढ़ेंगे। जैसे यहाँ पे है, एक मिनट कलर चेंज कर लेते हैं, इसमें यहाँ पर वाई ए एल के है ना, इसको हम लोग वाल का नहीं पढ़ेंगे, इसको हम, हम लोग पढ़ेंगे वाक। वाक मतलब इसमें जो एल है, एल साइलेंट होता है। तो हम अगले लेक्चर में यही बताएंगे किस तरह मतलब साइलेंट्स होते हैं, वर्ड्स कहाँ होते हैं और किस तरह से किस वर्ड्स को कैसे पढ़ा जाता है, हम नेक्स्ट लेक्चर में बताएंगे। और फिर उसके बाद जो कुछ भी टॉपिक्स हैं बुक्स में देख लेंगे, फिर अगला टॉपिक्स हम पढ़ाएंगे। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद।